गण पाठ वही आपको पढ़ा दे रहा हो इत संग्यक्ष सुत्र आपको उम्हें सीरियल सीरियल हो एक तीन हम लोग पाला इत संग्यक्ष सुत्र जो पढ़े हैं बाबुराम सक्षेन पे संख्या ठाइश्ट अगर हम लोग से लिखेंगे सीरियल वाइच तो आप देखेंगे जितना इत संग्यक्ष सुत्र है सबका पहला क्रमांक एक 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 है मैं आपको पहला लिखवाओंगा सबसे पहले आपको लिखना है उपदेशे आजनुनासिक इत पहला आपको लिखना है उपदेशे आजनुनासिक इसका शुत्र करमांक आप देखेंगे आपको लिखना है हलंतियम आपको लिखना है आपको लिखना है हलंतियम हाँ भी लिखवा दे रहे हैं दोसरे नमबर पर आपको क्या लिखना है हलंतियम इसका कितना है एक तीन तीन तीसरे नमबर पर आपको लिखना है आदी रिटूडवा इसका संख्या क्या है एक तीन पाँच एक तीन हम लोग क्रम से चल रहे हैं देखिए वहाद दो तीन चार छूटा है पाँच और आप आएंगे च्छा नमबर पर सह प्रत्यया है चलत्य नमबर पर आपको लिखना है सह प्रत्यया है इसका क्रमांक है एक तीन च्छा इसके बाद आपको लिखना है चूटू इसका क्रमांक है एक तीन साथ एक ठो बचा है आपको लिखना है लाशक्व तद्धिते च्छटूञे नमबर पर लिखना है लाशक्व तद्धिते इसका क्रमांक है एक तीन आप ये इच्छा क्या है आपके इत्व संग्यक सुत्र हैं ये क्या करते हैं इत्व संग्या करते हैं किसकी किसकी करेंगे कब करेंगे यही हम आप देखेंगे ना तो सबसे पहले लिखा गया है उपदेशे अच यहां चाथा चाको जह हुआ है फिर यहां से आपका निकलेगा उपदेशे अच अनु नाशिक इत इसको जब हम तोड़ेंगे उपदेशे को अलग कर देना है उपदेशे में कौन से भी वक्ते दिख रही है आपको सब्तमी है अच यह चाथा चाको हो गया है ज्यां और यह क्या है अनु नासिक अरे किसले हैं उपदेश औवस्था में, उपदेश अवस्था में जो आपका सकते हैं जितने अच होते हैं वास्तों में देखा जाए तो सारे अच अनुनासिक ही होते हैं यानि कि सारे मतलब श्वर सारे स्वरों की इत शंग्य किस तूत्र से होगी उपदे से अजनुनासिकित से जो भी स्वर आपको दिख जाये गा उसकी संग्य किस्ट्र से करना है उपदे से करते न Hence Na उपदे से आउग्र को छोड़ देंगे जनोाशिक इसक्रना हम लोग यहां안 आंजारे लिए करते हैं कि समझ जाए कि हम लुग बोलगाना क्या चार रहे हैं इसलिए हम लुग क्या कैंगे अजनुनाशिक समझने के लिए कि अबच्छशन करेंगे लेकिन कहीं इंटर्विय देना हुआ नहीं किसी विद्वान के सामने बोलना हुआ तो आपको अबच्छशन करना तब क्या करना उपदेशे जनुनाशिक ना बन जाएगा तो यह किसकी इत्संग्य करेगा अनुनाशिक अच की ना जो अनुनाशिक अच होगी उसकी इत्संग्य किस शुत्र से होगा उपदेशे अच मिन्स जो स्वत हैं उनन उस्षवरों की क्या हो जाएगी इत्संग्य हो शुत्र कैसे लिखा अनुनाशिक निकलेगा ना नो ना शीक अनुनाशिक अच यह और आपको मैं बता दूँ यह अच जो है वास्तों में अनुनासिक ही होते हैं हम आप लिखते भले नहीं है हम लोग जैसे माली जी लिख दिये आ लिख दिये ई यह असुद्ध लिखते हैं व्याकरण की दृष्टी में हमको इसको ऐसे लिखना चाहिए हमेशा शिद्धी प्रक्रियों देखवा क्यों को शिद्धी करवा हैं इसमें ऐसे लगा देते हैं हम लोग लगाते नहीं यह असुद्ध होता है कि नेशे पढ़ावद सब चला आई है नेशे हमेशे पढ़ावद चला आवत तहीं आपको समझ लेना चाहिए अनुआशिक है अनुआशिक सहित जो अच होगा अच में सारे स्वर आ जाएंगे स्वर आपके यहां कितने हैं कुल नव स्वर हैं पांच मूल स्वर हैं और च इसको हटा दीजिए पाला सूत्र, आप दूसरा सूत्र यहां लिखा गया हल अंत्यम, ना इसको हम लोग तोड़ेंगे हल, लामेश अनिकल जाएगा अंत्यम, अंत्यम मतलब अंत्यम, अंत्यम हल की काउन से संजय होगी, इत संजय, किस सूत्र से, जब आप लक्षिद्दान क पड़ेंगे उपदेश से अंत्यम हल इच्यात वहां व्रित्ति लिखी गई है इस सुत्र की उपदेश से अंत्यम हल ना ऐसे भी लिख सकते हैं हल इसे भी लिख सकते हैं लेकिं यहां आपको सम्झाने के लिए तोड़ के लिख रहा हूं हल इसृत्य का इद सकते है उपदेश से अंत्यम हल श्यात उपदेश क्या है उपदेश आधि उच्चारणम आधि उच्चारणम आधि मतलब सबसे पहले जो उच्चारण किया गया है ना हमारे व्याक्राण साथ में त्रिमुनी है ना पाणिन कात्यायन पतंजल इन त्रिमुनियों के द्वारे जो सबसे पहले कहा गया है वही उपद उपदेश अवस्था क्या है त्रिमुनियों के द्वारा जो आदी में उच्चारन किया गया है वही उपदेश है और उसी उपदेश की अवस्था में जो अंतिम हल होगा उसी हल की इत्षंग्या हो जाएगी उपदेश अवस्था में जैसे आपका माहिसो सुत्र उपदेश है पानिन के द्वारा सबसे पहले कहा गया पानिन के द्वारा जो सबसे पहले उच्चारन किया गया वही उपदेश है कात्यान के द्वारा जो सबसे पहले उच्चारन किया गया वही उपदेश है पतंजल के अगर वह अंतिम में आ रहा है तो उसकी इस सुत्र से हलंतियम इस सुत्र से क्या हम लोग कर देंगे इतसंग्या और तस लोपा से लोप करने वाला मात्रिक के सुत्र है तस से लोपा तस मतलब उसका उसका किसका जिसकी इतसंग्या हुई है उसकी क्या हो जाए लोपा लोप हो अगर उसका लोप हो गया पूरी तरह सुनो पाइसा नहीं है सिद्धी प्रक्रिया में जब आप जाएंगे वह केवल दिखाई नहीं देगा लेकिन उसका भाव होगा ना उसको हम लोग पढ़ाएंगे फिर से एक बार जब लब शिद्धान काउंदी में संग्या प्रक्रण कि तब उपदेश एवस्ठा में उपदेश क्या है ट्रिमुनियों के दार सबसे पाले उचरित किया गया वही उपदेश एफ आवस्था में जो उन्ति महल होगा इस कि इत्षर संग्या होगी कि तो ुपदेश के अवस्था में राकां सлекल कि कौन से संग्या होती एक एस यहीं प्रस्ण पूछ निया जाएगा उपदेश से अंत्यम हल डेसडस्द स्याथ ना एक प्रत चेका उपदेश अवस्था में जो अंतिम हल होगाःव pandya just कि शुत्र से होगी हलंतिम्तिम्तित नहीं मिल जाए जिए नजये आपको देख देख उसको बना लेना है अंपने से चल रहे हैं एक दम शीरियल से सुत्र लिखा गया है यहाँ एक तिन चार वाला सुतर शूटा है ना वो और कोई शुतर होगा अश्ठाद्याई उठाना पड़ेगा उसके लिए यह लिए के बन जाएगा अंतियम मतलब अंतिम हल हल मतलब इसका आपको क्रम सहित याद कर लेना है एक तीन तीन एक मतलब पाले अध्याय का ये ये अध्याय है ये पाद है ये सुत्र है ना प्रथम अध्याय के तीसरे पाद का तीसरा सुत्र प्रथम अध्याय के तीसरे पाद का अच्छा कुल्म देखता हुँ तहा अध्याय और पाद एकके मिल हैं ना पहला अन्टयाई पहला द्याये पहला थ्याई पहला द्याय यहां भी पहला आध्याय था ना टीसवालती तीसरा पाथ सूत्र भी क्या है यहाँ चव्थवक़ा इकठो अध्याय के तेसरे पाद का छठोन शोत्र बन गया और प्रवक्ता वाले जेजे पढ़ी है न का बहुत ध्यान इकुल पढ़ाई के बाते क्योंकि इंटर्व्यू में कुछ भी पूछा जाई सकत है और इंटर्व्यू में पूछी ही केवल एक चीज वहां जो सामने बैठेगा एक जामनर जो आपका इंटर्व्यू ले जाई कि ओ पूछें जाओं तो अरे आवत रहे और अगर यह नहीं पूछा बेठा बताऊगे तब फंस जाएंगे तब चाये कित्नों गिद्वान बाइठर है सब फंस यहीं सामने तब क्या पूछेगा कहां पूछेगा पता नहीं तो मस्त तयार करके आए लोक सुने कौन प्रत्य कुछ भी पूछ सकता है चंद जब चंद में जाएगा तगाण यती ना यगण मगण तगाण यह सब कूछ सकता है तो उतने हिसाब से सब को तैयार करके जानना चाहिए यह हो गया दो सुत्र आपको समझ में आ गया पहला सुत्र हम लोग क्या पढ़े हैं उपदेश अँवस्था में अश्की है संग्या करे वाला सुत्र कौन सा होगा उंपदेश हैं किसा करेगा अंतिम बादेश शोत्र करेगा यह रहants जो दिख रहे हैं फाप्रत्य कि लास्ट के हलन वलन दिख जाएगा न को कुछ भी आजाएक ह। लास्ट में जो हलंत वलंड दिखेगा हलंत वलंड मतलब हलंत ब्यंजन जो भी दिखेगा सब की हलंटियम से इत्संग्या होगी तस्वße लोप होगा कि जैसे आप कोई प्रत्याय लेखें कि अपया haicas नतिम में हैं और हलंत है इन सब की क्या होगी हालंतियम से इत्संगिया होगी, और अगे आ जाइए, ये वाला देखे लिखा गया है, आदि ही, रि टू डवाह, यहाँ डवाह में यह डू था, यह क्या था? यह था टू और यह था डू इसी का रूप चला इसी को उकोवा बना है फिर रूप चला है यहां बहुवस्णान्त हो गया है यह क्या है आपका यह क्या है आपका यह क्या है आपका यह क्या है तो डू तो मतलब नहां यहां देखिए यह कहा होने चाहिए आदि में आदि में हो किसके आदि में हों कि यह आदि में होना चाहिए तू आदि में होना चाहिए डू आदि में होना चाहिए किसके आदि में हो पढ़े आप बहुत बढ़िया वावुराम सक्षेनम देख लिया पे संख्या 28 पे जाईए देखिए उस लाइन को फिर से आप टिक करिए लेके अभी पढ़ें आप क्या यह है क्या प्रत्याई प्रत्य के लास्ट में था प्रत्य के लास्ट में था पहले धात उलागे इसी धात में कभी कभी किसी किसी का आगम हो जाता है उसके बाद क्या जुड़ता है प्रत्याई प्रत्या हमेशा पीछे जुड़ था धात को पीछे कभी शिद्धी प्रक्रिमान लिगे का आगम हो जाता है और किसी का आगम हो जाता है और यहां क्या होता है। ना यह सु इत्याद इमान लेजिए उपसर्ग हमेशा पहले जुड़े धात कहां रहे बीच में रहे प्रत्य हमेशा ना और यहीं यह उपसर्ग अव धात के बीच में हमेशा शुट का आगम होता है जैसे संस्कृत सब्द बना है आपका संस्कृत बना है ना यह क्या है सम यह उपसर्ग है यह सम उपसर्ग है यह सुका हुआ है यह क्या है शुट ना यह क्या है क्री यह क्या हो गई धात और यह क्या है यह क्ता प्रत्य है शुट्क आगम हमेशा धात के और उपसर के बीच में होता है अब यह देखा शुट अंतिम्मबा एक्षाज ममस्थाजिय पोप्षाजिसलोपण हुए ऑ शुट्रण अन्तिम ममस्था से इतन के अतुम्धा कैं होप्षाज करूप यह ज़ेखा है पानिन के द्वारव पहले ही कहा गया है यह उपदेश भी है उपदेश अवस्था में है और यह अच्छ भी है तो इसकी हम लोग क्या करेंगे इत्षण्या कर देंगे और यह वास्तों में अनुवाशिक भी है यहां केवल लिखा ऐसे जाता है लेकिन आपको इसको मानना है यह अईसे हैं तो यह क्या हो जाएगी यह उपदेशे इसकी इत्स संग्यत्त से लोप यह भी हट गया तो यह क्या वच्छा के वुल्षा यह जुड़ गया है और यह धातुक्री है अप्ता कात्ता जुड़ गया है बन गया है संस्कृत हम लोग यह पढ़ रहे थे यहां लिखा गए आधी है आधी में होना चाहे है क्या आधी में हो लिखा गये द्धातवा इसके abbah क्या पर चूंब के बाद में अधोब प्रत्य के आद में नहीं होना चाहिए अगर धातु कि पहले न दिख गए तब हम इसकी क्या करेंगे इत्संग्या कर देंगे और जब इत्संग्या करेंगे तो फिर तस सिलोप सिलोप कर देंगे ना यह आपको ध्यान रहाना चाहिए इसकी इत्संग्या कब होगी जब धात के पहले लगे होंगे शुत्र में ही लिखा गए है आदी ही आदी में जब यी हो टू हो डू हो तो इसके हम क्या करेंगे इत संग्या कर देंगे जैसे कोई सुत्र बताईए जिसके आदि में चाहे e, to, to, do, कोई कुछ बताईए जहां से इसमें उदारन नहीं दिये हैं बाभुर हमें वहां ऐसा कोई उदारण बताई जहां पर द्धात के आदि में चाहे टू हो चाहे टू हो चाहे tej यी लगा हो इसका उदारण अभी खोचते हैं गूगुल सकeffect इतना आपसे बन जाएगा द्धात के ही पहले होना चाहिए धात के बाद होगा तो इस सुत्र से नहीं होगा फिर वहां दूसरा सुत्र काम करेगा प्रत्य के पहले होगा तब भी ये सुत्र काम नहीं करेगा धात के पहले होगा तो ये सुत्र काम कर जाएगा आपका ना धात के पहले क्या होना चाहिए यही टू डू तो इसकी क्या हो जाएगी इत्षाइगा? किस सुत्र से आदि रिंटु डवा से? बन जाएगा आदि में हो, क्या नी हो, तु हो, डू हो किसके आदि में हो धात के ना इसको तो साही से ब्याक्षा करने के लिए आपको वृत्ती पढ़ना चाहिए बृत्ति पढ़ेंगे तो समझ में आगा धात के पहले हो अथो प्रत्य के पहले हो ना बाबुराम के हिंदी में क्या लिख देंगे द्धात के पहले यदि रिंहीं हो और टू हो डू हो तो इसके हम लोग क्या कर देंगे इत्संग्या कर देंगे और जब इत्संग्या हो अगला सुत्र है शह प्रत्यया है शह मतलब मौर्धन शकार था यह क्या था ? मूर्धनी सकार का किताब में साप साप लिखा है किसी प्रत्य के आधि में आने वाला और यहां भी डिखा गए है प्रत्या शुत्र आधिरी तुडवाः के जश्टबादवाला सुत्र था आदि में हो कौन मी टू डू तो उसकी क्या हो जाएगी इत्संग्या और आदि में अगर साकार हो किसके आदि में प्रत्य के सकार प्रत्य के आदि में आब यहां लोग क्या लिखे थे धातु यहां उपसर्ग होगा यहां धातु होगा यहां प्रत्याय होगा ना प्रत्याए के आध में अगर शाकार देख गये चैसरे आप लिख सखते हैं brother प्रत्याय को आता है ना श्याइं लिखा गया प्रत्याय के आद में अगर आपको मुर्धन्य सकार देख जाए तो इस सकार का सश्ठी वखती है ना सश्ठी में क्या होगा का मुर्धन सकार में पढ़ें मैं पढ़िये थे धात के पाइले आना चाहिए क्या रीडु टू दू और यहां क्या निखा गए प्रत्य के पहले मुर्धन सकार दिख जाए तो इस सब्सकार की सुतरral से सह हो जाए inflam सरे यहां देखी यह है अन्तिम्हा कुत नहीं चाहिए लगा होना चाहिए परत्य के आधि में यह विड़ करता है प॥िए यहां लिठक है लोग कर देंगे ऐसब शिद्धी प्रक्रिया के साथ कि अब यहां लिख गए दिख गया आपका एक-टीन 7 नप आहली अध्या के इसरी-पद्ध का साथ पुमा सूत्र है चू मतलब चावर्ग यह कहां कहां होने चाहिए देखिए किताब में ही आपके लिखा गया है लिखा गया है किसी प्रत्य के आद में आने वाले चावर्ग और टावर्ग यानि कि जो प्रत्य होगा प्रत्य के आद में प्रत्य के ठीक पहले पहले क्या होगा यहां होगा आपका उपशर्ग ना यहां क्या होगा धात और यहां क्या होगा प्रत्याई इसी प्रत्याई के ठीक पहले अगर आपको चावर्ग औटावर्ग दिख गया ना तो हम लुग क्या करेंगे उसकी चूटूसे इत्संया जैसे कोई उदारन बताई जिसमें चाहट चावर्ग हो चावर्ग हो उदारण में आप इसका तो बहुत उदारण मिलता है क्या है उदारन उदारन इसका बताईए जिसके ऐसा कोई सब्द बताईए जिसमें जो प्रत्य लगा हो प्रत्य के आदि में चावर्ग हो अथवा टावर्ग हो इसका तो उदारन बहुत मिलता है याद नहीं आ रहा है कुछ है हाँ हाँ वो भी लिख लिए गडूल अब यहाँ देखिए यह कहां का है यह मुल क्या है यह ऐसे था हम लोग यहां लिख दिये हैं यह गडूल क्या है प्रत्य है के अंत में क्या है हलंत घंजन है न इस हलंत अगर प्रत्य के लाश्ट में हलंत वरण दिख गया तो हम लोग क्या कहेंगे इस को अगरते के आद में अगर क्या दिख गया यह किस वर्ग में for टा टा डा ढडा ये टू है कि नहीं है प्रत्य के आद में टू देख गया तो इसकी हम लोग क्या करेंगे चुटू से इत्संग्य करेंगे तसलोप से लोप कट देंगे बन जाएगा ये हो जाएगा चुटू प्रत्य के आद में ही होना चाहिए प्रत्य के आद में अगर धा आदि में ही टाठा डाडा दिख गया तो हम क्या करेंगे चूटू से उसकी क्या करेंगे इत्संग्या कर देंगे तसलोप से लोप कर देंगे बन गया की नहीं बन गया अब आपका एक सुट और वजा है इत्संग्या करने वाला ये क्या लिखा गया है ला सा कू इसको हम लोग तोड़ेंगे ये था आपका ला ना ला में हलंत होगा ये सा ये क्या था ये था कू इसी उ को यहां हुआ है वा और आगे लिखा गया था आ तद्धिते इस उ कार को हुआ हुआ और वा में आ करके ये आ मिल गया ये वा पूरा हो गया यहां देखी वा पूरा हो गया बाकी आगे तद्धिते ये तद्धिते लिखा गया है ना ला सा और यहां कू कू मतलब का वर्ग लेकिन ये तद्धितांत नहीं होने चाहिए अतद्धित का होना चाहिए ना तद्धित का प्रत्ये ना हो यदि और आपको ला दिख जाए श्रा दिख जाए और कुवर्ग कुव मतलब का वर्गा खा गा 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 ना दिख जाए तो इसकी हम लोग क्या करेंगे इत संग्या कर अब इसमें बाबुराम सक्षेना में देखिए लिखा गया है तधित से भिन अन्य प्रत्याओं के आदि में ना जो तधितांत प्रत्याओं उन प्रत्याओं से भिन और कोई प्रत्याओं है और उस प्रत्याओं के आदि में लाकार दिख जाए ना साकार दिख जाए और काख गागागा दिख जाए यह सब कहां दिखने चाहिए प्रत्य के पहले ना प्रत्य के पहले अगर यह लास्ट में दिखेंगे तो हलंत्यम से इत्षंग्या होगी अगर लास्ट में दिखेंगे तो अंतिमहल होगा तो हलंत्यम से लेकिन अगर प्रत्य के आद में प्रत्य भी त कार दिख जाए का खागा घंग न दिख जाए तो लशक उत्तधिते से उसकी क्या हो जाएगी इत्संग्या अवत्त से लोपा से लोग बन गया की नहीं यह हां हां लिट ले ले लिजिए लिट कि लिट श्यन कौन क्याच हो गया देखिए आपको है कि यह भी प्रत्य है आपका ना यह क्या कहता है लशक उट Δ miraculous खया है कि न तद्धित का देखा कूवर्ग पहले कूग कावर्ग पहले दिखणना चाहिए आदि में प्रत्य के आद्य में होना चाहिए अब आप बताई को तदिते से इत् संग्य करेंगे करेंगे कि इसकी करेंगे मैं इसしुत्र क्या कहता है और प्रत्य के आदमी हो लसा काखागा घंगा ये प्रत्या है प्रत्या के आदमी काखागा घंगा ये कुआ गया आपका तो इस का की हम लोग क्या करेंगे इत्संग्या करेंगे किस सुत्र से लसक उतदिते से ना ये लसक उतदिते से इत्संग्या तस लोपा से लोप हो जाएगा तो क्या बचे का आप एब हैं यहां देखिए हैं यह का अन्तिम है ऊर अर हल है और हन्हें उसमें प्रस्टियदBut उनके प्रत्याстन में लगा न्थिम हो गया और हल हैं हलनत हैं इसलिह तो इत्संगे तसलोपा से लोग हो जाएगा यगाया बन गया ना quand I'm दश्बादमिं होना चाहिए मुझम के आद्मिंप प्रतिय के अदिमे होना चाहिए और जो प्रतिय है उसके आध में अगर लग कार दिख जाएगा तो हम लशकों तदिखना से इत्संगा शलोप कर देंगे घदन ना यहाँ यहाँ आधि में भी दिख रहा है आपको लब रत्य में अगया लिय। खर इंगे लशक को अगया दिखते से सांगय तो वार्ग षुतर बंदर कां है यह गए और ऑनमch और वो गईराया आये गा यूपको अखादिश करेगा यह वर न देखिये सब परने है और ना बाद में और नहीं देखि यह क्या कहना नहीं देखिए लशक कुतधित कह रहा है तदित का नहीं हो और यह किसके आदि में हो यह प्रस्तिय के अध्याय में आजाएगा तो फिर यह करेगा प्रत्या एक अद्या-》 आद्दिमे शाकार होना चाहिए दो क्या है प्रत्या प्रत्या झौन चाहिए सुर्य के अध्या है ध्यायर कहीं seiner स्क्षम से सम पसे लूब क्या बचेगा यह जाएगा अब का। कि तरी हवर्ग में घुझान कि लिए क्या ऎता है कि यह देखे जिए कूवर्ग में ना यदि कोई प्रत्य नो वर उसे प्रत्य Até आदि में काखा गागा न दिख जाए तो यहां का दिख गया इसकी हम क्या करेंगे लसक उतादिते से इत्संग्या कर देंगे तसिलोपा सिलोप और यह प्रत्य का अंतिम है जो चकार दिखरा है यह क्या है प्रत्य का अंतिम है और हलंत भी है ना अंतिम हलंत की इत्संग्या क पासिलूप पासिलूप क्या बच जाएघाल नहीं ना कौन कब कब काम करता है आधुuuウार क्या करता है आधि में में हो खाने धाथ के आधि में हो ने लेहलो रागत व्यक्ति सन्वंद्ट थि द डूवगों लुई के ना साह प्रत्य यहां यह सुत्र क्या करता है जब हम कहें साह प्रत्य यह सुत्र क्या करता है आपका उतर होगा इत्त संग्या करता है इत्त करता है किसकी इत्त करता है मूर्धन शाकार की ना मूर्धन शाकार कहां रहेगा तो साह प्रत्य से इत्त संग्या होगी प्रत्य के ठिक पहले ना लसक को तधिते क्या करता है इत्संग्या करता है किसकी किसकी इत्संग्या करता है लाकार का तालब विशाकार का कु का खागा घंगा का ना लाकार तालब विशाकार का खागा घंगा यह कहा होने चाहिए प्रत्य के पहले प्रत्य के आदमे ना तब क्या करेगा इत हो जाएगा ना सवरों की इत्संग्या करने वाला सुत्र कौन सा है उपदेश जनन्वाशिक ना उपदेश अवस्था में अनुन्वाशिक अच्की क्या होगी इत्संग्या होगी ना चूटू यह क्या करेगा इत्संग्या किसकी इत्संग्या चावर गवटावर के यह चाव त्रिमुनियों के द्वारा जो सबसे पहले कहा गया है उसमें अगर अंतिम हल दिख जाए आपको तो उसकी हलंत्यम से इत्संग्या कर देजी बन जाएगा यह जो प्रत्या है आपका प्रस्म शकता है पढ़ने पढ़ाने वाला पोचने वाला जो आपके इत्संग्या कितने है पाले अध्याय के किस पाद में है shthya shuch टिमिरीव बन जाएंगे सब्से ला तो ये आपकर 6 इत्संग्यक सुट्र हों और जिसकी जिसकी इत्संया होगी लिखा गए तस्या तस्या लोपा तस्या उसका उसका लोपा लोप हो जाए किसका लोप हो जाए जिसकी इत्संया है यहां तस्या पत्षे किसका जिसकी इत्संया हुई है तस्या उसका लोपा लोप हो जाए ना किस से लोप होगा तस्या लो लोप करता है यह विधि शूत्र है यह फूचा गया था लोप ऋपर संग्या करने वाला शुत्र है सहे अहीं प्रसुन था जोप संग्या करने वाला शुत्रा दर्शनम लोप करने वाला विधी सुत्र है तस्य लोप बन जायेगा सबसे तो यह चाहिए आपको याद रहने चाहिए जावने दिन मोडबने वह दिन पूछे शुरू कहीं दिये ना किस अध्याय में है किस पाद में है सुत्र संख्या क्या क्या है दो लेना है तिन लेना है चार को छोड़ देना है पांच च्छा साथ ना सब पाले अध्याय में है तीसरे पाद में है बन जायेगा यह आपका क् गण पाठ में आपको गण पढ़ना है, यह मैं कुछ यह ने गण पढ़ चुका हुए कि यह कितनी बार, और कुछ लोग हैं, एक आग दो लोग होंगे जो नहीं पढ़े होंगे, गण कितने हैं आपके यहां, दस, दसो गणों को सीरियल से गिनवाना है, कितने हैं आपके हां, और अठारा तिंग जो है, नव परस्मे पदी वाला, नव आत्मने पदी वाला, और अगर यह तिंग याद रहता है, आपको रूप कहां कहां कैसे कैसे बनेगा, वो हम लोग पढ़ेंगे, प्रवक्तां में हमारे सिल्वस में है धात रूप, सब्द रूप नहीं है, सरुनाम रूप भी नहीं है, केवल धात रूप, और धात रूप जो है, वो प्रतिनी धिधातूं का रूप है, प्रतिनी धि मतलब समझ रहे हैं, आपको प्रवक्ता पढ़ना है ना, प्रतिनी धिधात मतलब गणक पहली पहली धातू, जैसे भवाद गण के बहुत धात, अदाद गण के अद धात, तनाद गण के तन धात, जो पहली पहली धात हुआई वही प्रतिनी देधात हुआई, उसी का हमको दसो लकारों में रूप पढ़ना है, हम लोग आएगे बाबुराम सक्षेना में जो आपको गण विचार तो बाबुराम एक जगा और गण दे हो, अगर पीछे आप जाएंगे, पीछे आपको जाना, जहां देखा धात रूप दे हो, उसी की पहले, पेज संख्या वही जाके देखिए, जहां धात रूप दिया होगा, उसी की पहले इसमें तो ये सब लकार रुकार है, पेज संख्या तीन सव पे आईए, तीन सव पेज संख्या खोल लीजिए आप लोग तीन सव पेज में आएंगे मिला सबको अब उस पहले पहर जहां 134 नंबर लिखा है वहीं से पढ़ना है, संस्कित भासा के प्राय सभी सब्ध धातुओं से बने हैं संस्कित भासा में जितने सब्ध हैं अभी आप प्राकत्थन में पढ़के आए हैं, सारे सब्धों का मूल आधार के आए धातु समू प्राकत्थन के पहले पेज में आप पढ़े हैं यहां भी लिखा संस्कित भासा के प्राय सभी सब्ध धातूं से बने हैं, ना क्या संग्या, क्या विशेशन, क्या क्रिया, क्या अभ्याय , ना कुछ शब्द ऐसे हैं। कि उपर से धातु से बने नहीं जान पड़ते हैं किन्त वयाकरण उनको भी धातुं से निर्मित सिद्ध करने का प्रयत्न करते हैं वयाकरण की द्रिष्ट से धातु सब्द का अर्थ है सब्द योनी यह खुब पूछा जाता है आपके यूपी टीजीटी में धातु सब्द का अर्थ क्या है सब्द योनी जहां से सब्द उत्पन होते हैं वही है धातु इसको आप हाइलाइट कर लेजिए यह आपके टीजीटी में पूछा जा चुका है प्रस्ण अर्था जिससे सब्दों की उत्पत्ति हो उसे क्या कहा जाएगा सब्द योनी किसे कहा गया धातु को धातु के समूह से ही सब्दों की उत्पत्ति होती है और यह प्रस्ण पूछा जा चुका है आगे लिखा गया धातुपाथ में कुल 1880 राट ऑब कि अचली लिखा गया है वहीं आपको क्या कर लेना इसको हाइलाइट कर लेना है इन्ही से प्रत्य विश्यस जोड़कर संस्कित भांसा के सब्द बनते है न धातू से प्रत्य इत्याद जोड़ जाएगा तो क्या बनेगा ह्मारा सब्द न कहीं-कई-कई उफसर्ख जुड़ेगा कहीं केवल धातू से प्रत्य जोड़ जाएंगे कहीं कहीं उपसर्ग धातु प्रत्य सब जोड़ेंगे तो क्या बनेगा सब ना तो यह प्रस्ण आपका व्याक्रण की द्रिष्ट से धातु समुह का अर्थ क्या है सब देयों नी अब इसी के नीचे वाला पहरा आपको देखना है धातुओं में कृत प्र जाएगा धातु फॡ़ जोड़ कर क्रियायं बनती हैं भावत्त भावन्त इसमें प्रत्य जूटा में ध्रिष्ट्र से विचार किया जाएगा अब यह नीचे डिया है धातुओं में दस विबागों में विभक्त की गई संस्कृत में धातु में जो है उनको कितने भिभागों में रखा गया अईसा करकिते हैं छोफों 20,000 जिसको हम लगभग करेडिते हैं गए अगर आगे आप लगभग लगा दिये 1880-2000 तक पहुंच जाएंगे लगभग संस्कित में कितनी धातुएं है 2000 संस्कित जगत में जो लगभग 2000 धातुएं है उनको कितने विभागों में रखा गया 10 लिखा गया है इनको गण कहते है जो 10 विभाग है उन 10 विभागों को हम आप क्या कहेंगे 10 गण तो यहाँ लिखा गया गण विचार यह गण गण कितने है आपके गण 10 है संस्कित में लगभग 2000 धातुएं 1880 लगभग 2000 धातुएं इन 2000 धातुएं को हम 10 भागों में बांट-बांट कर रखते हैं उसको हम 10 गण मन गया अब नीचे देखिए लिखा गया है इन इनको गण कहते हैं उनके नाम यह है नाम भी वहां दिये गए भवादी अदाधी जुहुत्याधी इसको आप हाइलाइट कर लिजिए स्वाधी ना तुदाधी रुदाधी ना रुदाधी तनाधी क्रयाधी और चुराधी ना इन्व अब आपको करना क्या है आपको नोट्स बनाना है नोट्स आपको बनाना है गण कितने हैं आपके अहां तस संस्कित में लगभग कितनी धात हुए हैं लगभग 2000 धात में लगभग 2000 धात में को दस भागों में जो माटा गए वही दस भाग को ही हम लोग क्या काते हैं गण तो यहां लिखना है एक दो तीन चार पांच छे साथ आठ नव दस यह गण हो जाएंगे शीरील से यही आपको लिख लेना है जो यहां लिखा गए अधार जुहत्याद श्वादे बाबुराम नुवे देवाज वहां लिखे वो गता लिखे भवादी गण दूसरा होगा जुहत्याद गण मैं क्रम से लिख रहा हूँ आपको पहल दूसरा अदाद लिखिए तीसरा जुहत्याद लिखिए ताकि आपको अभी एक ठो कारिक्या पढ़नी है दूसरा अदाद इगन तीसरा क्या है जुहत्याद इगन क्रम से लिखना है चाउथा दिवादी पच्वा स्वादी चाउथा दिवादी गन पच्वा स्वादी गन छट्वा आपका तुदादी गन सत्वा रूधा दि अठ्वा अठ्वा पए तनादी गन नावे पए है क्रया दिगन क्रया दिगन और दस्वा क्या है आपका चुरा दिगन अंतिम क्या हो जाएगा चुरा दिगन ना यह क्या हो गए है यह गणों के नाम हो गए है आपको यहां लिख लेना है गण गण नाम या गणों के नाम गणों के नाम इसको यहां से उठा करके उपर रखती जी आप यह क्या हो गए है गण के नाम आगे इसे में आपको लिख लेना है विकरण धात्में और प्रथम धात्में ये आपका एक पॉइंट हो गया यहां लिख लेना है विकरण किस धात्में कौन कौन सा विकरण जोड़ता है हम लोग पढ़ते हैं विकीरण लेकिन है क्या विकरण और उसके आगे आपको लिखना है धात्यूएं और उसके आगे लिखना है प्रत्रम धात्यूएं तो पहले आप विकर्ण पढ़ लेजिए भुवाद गण का विकर्ण क्या है आपका सब यह सब है सब का सेश क्या बचता है अब देखाँ सब में यापवा क्या है अन्तिम है और हल है और यहां देखिए सब ये क्या है कहाँ है पहले है आद में है लसक्त दिते सेइज संगेत असलोप सेलो बचेगा क्या सामें विद्यमान आकार बच जाएगा इसके बाद आपको अदाद और जुहत्याद में कौन सा विकरण है इसमें कोई विकरण नहीं जुड़ता आपका जुहत्याद का विकरण क्या है इसका दिवाद का क्या है श्यन यह क्या है श्यन दिवाद में आपका श्यन स्वादी में क्या बचेगा स्वादी का हो जाएगा स्वादी का क्या बचेगा नू तुदादी का आपका विक्रण लिखा गया है सा तुदादी इसको आप इसके सेध में ऐसे ऐसे करते चलेंगे कि अधंल्टा सेधां वही है तो दादि का क्या लिखा गया है आपका विख्रन है आपका श sz कि और इस साम में बचेने क्या मैं है कि अप oms ंशनं इसका क्या बचेना कि न स्नम का क्या बचेगा ना क्रियाद में तनाद में आप जाएंगे तनाद का विक्रण क्या है उ रहेगा क्रियाद में आपका विक्रण दिया है स्ना इसका क्या बचेगा ना चुराजिकए विकरण इसमें रणिच का आगम होता है रणिच का आगम होगा रणिच को फिर आप आधेश हो जाएगा जोरयन तोरयन तोरयन तो यह वाला रुप जो चलता है ना ? विकरण हो गया और किसमें कितनी धातुमे हैं ? बवाद गण में कितनी जात्यूं है बवाद गण में 1035 अदाद गण में 72 बहत्तर पूरी खाए रहा अद मतलब खाना इसे सब याद के हैं बहत्तर पूरी खाए रहा इसके बाद आपका है दिवाद गण में 24 जोत्याद गण में 24 दिवाद गण में 140 स्वाद गण में 35 तुदाद गण में 157 रुदाद गण में 30 तनाद गण में 10 क्रयाद गण में 61 चुराद गण में यह हो गया अब आपको पहली पहली धातु लिख लेना है यहां लिख लेजी प्रथम धातु ये प्रथम धातु ये भवाद गण की पहली धातु क्या है आपकी? भूध हातु अदाद गण की क्या है अदध हातु आप शीरी इसको क्रमच लिखेगा यहां आगे पीछे हो जा रहा है जहुत्याद का खुध हातु दिवाद का दिवध हातु स्वाद का सु तुदाद का तुद रुदाद का रुद तनाद का तन इसको आप शीरील से लिखिएगा नहीं पता चला हम लिखने आगे पीछे हो जाई तन क्रयाद का क्री चुराद का चुर एक, दो, तेन, चार, पान, छे, साथ, आठ, नव, दश यह पहली-पहली धातुय हो बहीं है प्रस्न पूचा जाएगा गण कितने है संस्क्रत जगत में लगभग धातुयं कितनी है लगभग 2000 धातुयों को कितने भागों में बाटा गया दस और जो 10 भागों में बाटा गया उनका नाम क्या है गण ना तो भवाद, अदाज, जोत्याद, दिवाद, स्वाद, तुदाद, रुधाद तनादी, क्रायाद, चुराद किस गण में खिकटनी धात्यूं है ये भी प्रशन पूठ जाता है भवादिगयर में लिखा गया 1035 धात्यूए अदाद गण में 22, जोत्याद गण में 24, दिवाद में 140, ना स्वाद में 35, तुदाद में 157, रुधाद में 25, ना तनाद में 10, क्रयाद में 61, और चुराद में 411, सब का विकरण कौन सा विकरण किसमे किसमे जुड़ता है, जब हम लोग भावती पढ़ते हैं, भावती, मैं आपको यहां थोड़ा सा बता दें, भावती में कौन सिधात्य है, भू धात्य है, जब हम भावती में पढ़ता है, सब का आ, तो यहां रार्ड सब का आ ही लिखते है, ना भावत्ति में कौन सा प्रत्य जुड़ा है तिप तस्जी तिप का हम केवल ति लिखते हैं यहां केवल साट कट में ना यह भा है यह क्या है ना यहां उको क्या हो जाएगा आपका वोको यहां किये है वा और यही वा में क्या जुड़ जाएगा आ और यहां आजाएगा यही बनेगा आपका भावति है वम जवन अदिखत दवा सब का है वा में जो आ दिखरा है यह क्या है आपका सब का है और ये विक्रन हाँ भाँ आधा होगा वहां भी एक्ठो व्याकरन का कुछ नियुम लगेगा व्याकरन का वहां कुछ नियुम लगा है तब भावती बनेगा तो जब भावत सुध्ध कर जब आप जाईए तिंगन्द प्रकन लक्षिद्धान कौम दिमें तिंगन प्रक्ण में जाए है, वहाँ सारी सिद्धी दी गई है, तो आप वहाँ जाएंगे, तो यहां मैं क्यों सब दिखाना चाहा रहा हूं, सब कहां लगा है, सब कहां लगा बाँ, वहां में आजवन बाँ, वह सब आई, जब सिद्धी प्रक्ण में जाएंगे तो आपक पहचानबा इसे भवाद गण में कितनी धातुएं है एक हजार पाइते धातुप याद करेक परे भू पठ ये सब आपका इसे में जाएगा भव पठ भी पठाती ना पठ था में जवन आ लगा बाटे वो सपाई ना इसका रूप जिसका रूप ऐसे एक तरह चलेगा वैसे आपको देखना है बाकी एक हजार पाइते धातुप नत के उक्यादबा बहुत रेर के समदू एक होई ही कि अपवाद टाइप मोनहें की याद होई ना तो आपको याद करना होगा तभी आप पकड़ पाएंगे य पड़ें रहें तो जिए प्रक्रिये हुए बताई प्याई हैं हम इसमें आपको यह बताना चाहा है कि स्ञंस्कित में कुल कितनी धातु में लगभग लगा के बताना है ना लगभग 2,000 बाबॉराम में कितना दिया है 1888 ना लगभग 1,800 अब लगभग क्या करना है 2,000 अब आपसे में देखे बाबॉराम सक्षेनमे तेकदम एक्जैक्ट दे दी यह 888 परवक्तम जाबा प्रतिनी धिधातूं का रूप यही प्रतिनी धिधातूं परवक्तम कभी कभी पूछ लेता है एक्ठो धातूबा हो बहुत पूछी जाती है पूछी खुब जाती है थोड़ा चलता है उसका रूप कहें लिखे नहीं है है मुह में अभी याद आएगा बता देंगी एक अभी देखें कारिक्या बाट रही है इसके लिए कारिक्या आप बाबुराम सक्षेना खोलेंगे वही पेश संखें 300 के नीचे वही कारिक्या लिखी गए उसे में 10 गणों का नाम गिनाया गया है कारिक्या देखिए सबके पास मिल रही है ना देखिए क्या लिखा गया है भुवाद्यदादी जुहुत्यादी ना दिवादी स्वादी रेवच्या ना तुदादिश्च रुधादिश्च तनादी क्री चुरादया एक आगवर संदी विच्छेत का एक पढ़ा पाले में लिखा गया था भू ना भू और आगे क्या लिखा गया था यहां दूसरी दादी में दो धातुएं आपकी गिने दो गण गिनाय गए भावादी और अदादी और आगे जाब जुहुत्यादी इसमें क्या गिनाय गया जुहुत्यादी आगे लिखा गए है दीवादी यहां चवती दीवादी गया उसके आगे श्वादी एवच्या इसके आगे पच् बन गया नॉट पहले में भवाद्य दादी में दो गिनाई गैंगा अगर आपको मुझवानी याद करना है इसके बाद इसे पर बैठाए बहुसके बाद बन जाएगा ना इसको आपको दो तीन बार वाचन करना है एक बार यहीं वाचन करिए सब लोग चाहे इसमें चाहे इसमें एक बार आप जो यहां किताब में लिखागे इसको देखके करिए एक बार मोजवानी यहां से करना है सब को ना एक बार किताब में देखके करिए सब बन रहा है एक बार यहां से इसको देखना है यहां से शीरियल से लिखा भी गया है पढ़िए यहां संधि कर देंगे हम आप ना यहां इको यह हो जाएगा और इसमें जाकर के मिल जाएगा पढ़िए भवाद्य दादी जुहूत्यादी ही दिवादी ही स्वादी रेवच्च तुदादिश्च रुधादिश्च तनातिक्री चुरादया। बन जाएगा अनुष्टुप्छंद बहुत सरल चंद है और याद बहुत जल्दी होता है कोई इस लोग अनुष्टुप्छंद में होगा तुरंत याद हो जाएगा चार बार वाचन करिए बस तो हम लोगों का गण हो गया आज और चाइत संग्यक्ष शूत्र हो गए ना गण कितने हैं दस धातुएं कितनी हैं पोचा जाएगा संस्क्रित जगत में कुल कितनी धातुएं हैं लगभग दो हजार बाबुराम सक्षेना में अठारा सो अस्षी लगभग जोड़ देना है आपको साथ में लगभग अठारा सो अस्षी अथवल लगभग दो हजार ना संस्क्रित जगत में लगभग जो दो हजार धातुएं हैं उनको कितने भागों में बाटा गया दस ना उन्हीं जो दस भाग किये गए उन्हीं को हम आप क्या कहेंगे दस गण दस गण कौन पहल कोई कभी पूछ लेता है ना भूध हात का अर्थ क्या होगा भू मतलब होना यहां आप लिख सकते हैं यहां लिख सकते हैं अर्थ करके यहां लिख सकते हैं भू मतलब होना आद मतलब खाना खाना यहां हू मतलब हावन करना दिव मतलब चमकना सुपद का अर्थ हैं सुधात्यात्यात्याथ क्या है सुधात का आर्थ है स्वाद लेना स्वाद ही कर दिजिए तुद धात का आर्थ क्या है दुख देना रुध धात का आर्थ क्या है रोकना तन विस्तारे जिसको हम लोग कहते है फैलाना क्री क्री धात का आर्थ क्या है खरीदना देखिए यहां क्रीधातु है और इक्षे है इधातु होता इस क्रीधातु को आर्थ है करना ना और इस क्रीधातु को आर्थ क्या है खरीदना और चुरधातु को आर्थ क्या है चुरणा इसका आर्थ भी लिख लेजिए अब इसी से आपका रूप चलेगा और इसी से आपका अनुबाद भी सही होगा जब ये धात रूप जानेंगे उस सब्द रूप सब्द रूप जैसे हम लोग एक ठो लिखते हैं रामा हा रामा ना रामा हा रामा रामा ना पठती पठता हा पठंती एक वचनानत वाला एक वचन के साथ दूई वचनानत वाला दूई वचन के साथ बहुचनानत वाला बहुचन के साथ जोड़ दीजी आपका अनुबाद सुद्ध हो जाएगा ना रामा पठती ना पठती और दूई वचन में क्या बनेगा पठता है और राम का दूई वचन म यहां एक्ठो लिखना है किसी सब्रोब कोई लिखी एक्ठो धा假Et रुप लिखिए कोई यह लैक वचनान्त को दुई बचन में लकुत लेन से मिला जाएं तक संट पूरीश वालाAPP में आपको बता ही दें समय है बहुतना कि उभियात नाई है यह क्लास इसलिए चल रहे हैं सब्जने नाई आई हैं सबका नुक्सान नहों बावुराम सक्षेना का ना और यह आपको छोटी-छोटी चीजें जो बता रहें बहुत काम चीजें अनुबाद सबके गलत हो यह क्या-क प्रावण रचना नुबाद काम चीजें चीजें शूरू करें तो प्रांभिक रचनानुबाद कामदी ऊमा इसे बतार यह दिया गया है जब फोड़ा सब्सक्राइब तरशना नुबाद कामदी शाल करें लिए जिसमें 2-2-4-4 वाक्क्यों का अपको अनुबाद मिले जा जैसे हम आपको एक ठोरूप या लिख रहे हैं राम का रामः रामवर हुना इसको आपको देखनाय से यह इतनु marc रामा मतलब एक राम ना रामा मतलब दोई राम और रामा मतलब तीन राम नाई तीन से जादा बहु बचनान्त हो गया इसी पे हमको लिखना है पठाती पठा ताह पठानती ना अब हिंदी बोलताई बतावा काउन होए राम पढ़ता है यह हो जाएगा राम पठाती यह संस्कित हो गया राम पढ़ता है अथवा राम पढ़ता है दोनों के क्या बनेगा संस्कित ना दो राम पढ़ते हैं राम पठता ना बहुत सारे राम पढ़ते हैं रामा पठत ना अब इसी में कुछ रामा लिखाती लिखता है लिखनती राम लिखता है रामो लिखता है दो राम लिखते हैं ना रामा लिखनती बहुत से राम लिखते हैं ना हसती हसता हसंती चलती चलता है चलती सब में जोड़ते जाएए सब का आपका अनुबाद से ठोड़ता जाएगा एकदम जीरो लेवल वाला नुबाद है जैसे ये आपको लगबग समझ में आ गया होगा रामा पठत एक राम पढ़ता है या एक राम पढ़ रहा है रामो पठत दो राम पढ़ता है अथवा दो राम पढ़ रहे है ना रामाह पठंती ना तीन राम पढ़ रहे हैं अत्वा बहुत सारे राम पढ़ रहे हैं ये बन जाएगा आपको शिखाना है उसमें जैसे असमद युशुमद वाली में असमद वाला रूप जब भी चलाएंगे अस्मद वाला रूप एक्ठो होता है एक्ठो किसका होगा युस्मद वाला युस्मद वाला रूप हमेशा हमेशा जैसे अभी आपको हम यहां लिखवाई है पठती पठता हा पठन्ती ना पठशी पठा था हा पठा पठा मी पठावा पठा मा पठा मी पठावा पठामा यह वाला यह वाला किसके लिए प्रियोग होगा इसको क्या कहेंगे इसमें काउन सा पुरुष है यह परफाम पुरुष है इसी परफाम पुरुष को हम लोग क्या कहते हैं अन्य पुरुष कहते हैं ना यहां देखिए पठशी पठता हाँ पठत यह किसके लिए आएगा इसमें करता काउन होगा युसमद युसमद और इसका करता काउन होगा असमद ना असमद पठत का अर्थ क्या है मैं ना इसका अर्थ है मैं मैं के लिए काउन सी क्रिया चलेगी हमेशा हमेशा यानि कि आशमद के साथ हमेशा जो क्रिया लगेगी वो उत्तम पुरुष की क्रिया लगेगी युसमद मतलब तुम युसमद मतलब तुम और तुम के लिए हमेशा काउन सी क्रिया लगेगी तुम इसका अर्थ क्या हो जाएगा तुम के लिए हमेशा और हमेशा काउन सी क्रिया लगेगी मध्यम पुरुष की इसको तो आप जान लिए चाहे किसी का भई नाम लेजिए यहां लिखा गया प्रथम पुरुष अथवा अन्य पुरुष ना किसी का नाम लेकर के यहां आप चला सकते हैं ना राम लखान हमारा आप ना किसी का नाम लेगे यह काम बन जाएगा लेकिन जब असमत को करता बनाएंगे तो कौन सी क्रिया लगानी है उत्तम पुरुष की युस्मत को जब करता बनाएंगे कौन सी क्रिय लगाएंगे ना अब युस्मत वाला एक आप रूप लिखिए कोई युस्मत का रूप आप लिखेंगे नहीं अभी उसका रूप लिखिए तुम यूवाम यूवाम तुम मतलब तुम एक तुम यूवाम उसका मतलब अर्थ क्या होगा तुम और इसका अर्थ क्या होगा सब तुम सब एक बचन वाल युस्मत है युस्मत की कहां लगेगा हमेशा मद्यमपुरुष पढ़ते हो द्विवचन है तुम दोनों यूवाम पठता तुम दोनों पढ़ रहे हो अथ्वा तुम दोनों पढ़ते हो यूवाम पढ़ते हो तुम सब पढ़ रहे हो अथ्वा तुम सब पढ़ते हो बन जाएगा कि नहीं ये तो इसमत का मैं बता रहा हूँ अगर भावत सब्द आ गया भावत भावत जिसका भावान भावंत भावंत रूप चलता है ना भावत सब्द का रूप हमेशा और हमेशा इसके साथ चलेगा इसके साथ पृथह्त है थो अन्य पृषत के साथ मैं भावान पठति आप पढ़ रहे हैं ऐसा हो जाएगा ना भावंत पठता आप दोनों पढ़ रहे हैं तो भावत सब्द के चाहे जहां रूप चले इसका अगर अनुबात करेंगे हमेशा हमेशा पृथह्त भीवचन ले रहे यहाँ से भी वचन ले रहां यहां से भी वचन लिए । अनुबाद का भी गलत नहीं हो गाई जी रू यह आप प्रारणम्य कर्शेंद आनुबाद को शो सकते हैं न आप्ट्न पुरुश अन्य पुरुश का किसी के नाम के साथ इसको जोड़ सकते और युसमत को अगर करता बना रहे तो मध्यमपुरुष की क्रिया आपको जोड़नी है और अगर असमत को करता बना रहे हैं तो उत्तमपुरुष की क्रिया आपको जोड़नी है असमत का करता क्या हो जाएगा अहम आवाम जैसे अहम आवाम वायम अहम मतलब मैं मैं मतलब मैं अकेला ना आवाम मतलब हम दोनों और इसका आर्थ क्या हो जाएगा हम सब अब एक बचन वाला करता ले रहा है एक बचन वाली क्रिया लगाईए दुवचन वाला करता ले रहा है दुवचन वाली क्रिया लगाईए बवचन वाला करता ले रहा है बवचन वाला करता ना तो अहम पठामी ये क्या हो जाएगा आवाम पठावा वयम पठाम आवाम पठाम मैं अकेला पढ़ रहा हूं ना आवाम पठावा हम दो लोग पढ़ रहे हैं ना अथवा हम दो लोग पढ़ते हैं अथवा हम दो लोग पढ़ रहे हैं ना वयम पठाम हम सब पढ़ रहे हैं ना हम सब पढ़ते हैं अथवा हम सब जाएगा है कि अगर हम क्या कर देंगे त्वो कि यौवां यूम तुम पठके और युवां क क्या तो है कि नंघपको उत्त्य क्रिया के साथ जोड़ेंगि बागी जो भी बचेगा सबको प्रथम पुरुष के साथ जोड़ देना है अनुबाद सही होगा ना सबका अभी छोटा छोटा अनुबाद आपको दो चीज केवल याद करना है युसमत को जब करता बनाएंगे तो क्रिय कहा की लगाएंगे मध्यम पुरुष की असमत को जब करता बनाएंगे तो क्रिय कहा की लगेगी उत्तम पुरुष की बाकि चाहे जिसको करता बनाएंगे क्रिय कहा की लगेगी पृथम पुरु किसी का नाम रखेंगे तो पुर्थम पुरुष की क्रिया लगेगी भावत सब्द को रखेंगे तब भी पुर्थम पुरुष की क्रिया लगेगी लेकिन इसमत को अगर रखेंगे तो मध्यम पुरुष की क्रिया लगेगी असमत को करता बनाएंगे तो उत्तम पुरुष की क पढ़े लिया और शीखने शिखाने की कोई जरूरत नहीं है एक कदम जैसे चल बना आगला कदम कहा रखाइब अपने पता चल जया था यहार रखाइब आगे बगले यहार गड़ा बाक यहार गड़ा बाद कदम कहा जाए पहले अब भ्यास पड़ा बद दूसरें काउ बता जो है साहित का अनुगमन करता है और अनुगमन करने वाला हमेशा छोटा होता है साहित का अनुगमन किया है व्याकरण इसलिए व्याकरण क्या है छोटा है साहित बड़ा है साहित कठिन है व्याकरण सरल है केवल व्याकरण में क्या करना है हमको आपको सिस्टम से चलना है जब शिष्टम आप फालू करेंगे आपको सर लगेगा सब चीज ना तो यह सब आपको पढ़के आना है एका पूरा पढ़िका वज्याए पूरा गण पूरी धातु पूरा विकरण ना किस गण में कितनी धातु में हैं कौन गण है उनका सीरियल और यह वाली कारिक्या भव सबस्की वाली लोगे लेका।